हलो दोस्तों, रिकॉर्ड बुक में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप रिकॉर्ड बुक में रिमाइंडर फीचर कैसे इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले रिकॉर्ड बुक एप खोलिए और अपनी जरूरत का रेजिस्टर सिलेक्ट कीजिए फिर या तो करन्ट कॉलम पर एडिट कॉलम पर क्लिक कीजिए और रिमाइंडर सिलेक्ट कीजिए या न्यू कॉलम बनाते समय रिमाइंडर डेटा टाइप सिलेक्ट कीजिए Next, आप उस कॉलम के Cell पर क्लिक कीजिए जिसके लिए आपने Reminder Data Type सिलेक किया है उसके बाद आपको स्क्रीन पर Reminder Options दिखेंगे Date, Time और Message आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से Date और Time डाल सकते हैं उसके बाद आप अपने Register का Description या नाम लिखकर Save बटन पर क्लिक करके अपना Reminder Record Book Register में Save कर सकते हैं Record Book यूज़ करें और इन Features का लाब उठाएं बिलकुल फ्री में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद